हाथों को उठाकर कहे, प्रभु तेरे वचन से मेरे साथ बात कर। कहिए प्यारो, कोई भी साथ नहीं बैठा रहेगा। जो बाहर घूमने गए, आपका मन कहीं बाहर है, भटक रहा है, आप हाथों को उठाए, प्रभु से कहे, प्रभु तेरे वचन के ऊपर गौर फरमाने का अनुग्रह दे, ध्यान देने का अनुग्रह दे, मेरा ध्यान कहीं भटके नहीं प्रभु। शैतान है जो आपका ध्यान कहीं और ले जाएगा प्यारो, क्योंकि शैतान नहीं चाहता कि आप प्रभु की बातों को सुनो। एक सिर्फ फोर्टी, फोर्टी फाइव मिनट हम प्रभु के वचनों से देखते हैं प्यारो, और इस समय हम नहीं चाहते कि वेस्ट हो। आप कहे प्रभु मेरा ध्यान कहीं ना भटके, तेरी बातों को सुनने का, स्वीकार करने का अनुग्रह दे। प्यारे पिता, हम प्रभु यीशु के नाम से प्रार्थना करते हैं, आपके वचन को भेजकर हमें आत्मिक, मानसिक, पारिवारिक हर एक रीति से चंगा करे प्रभु। आपके वचन को समझाने का अनुग्रह मुझे दीजिए प्रभु, आपके वचन को समझने का अनुग्रह मुझे और हम सबको दीजिए प्रभु। यीशु मसीह के नाम से हम आपके वचन को स्वीकार करने वाले बने। हमारी ये प्रार्थना प्रभु यीशु के नाम से आपके चरणों में लाते हैं, हमारी दुआओं को कबूल करिए। आमीन, आमीन। प्यारो, जो बात बहुत ही गंभीर बात है हमारे जीवनों के लिए, जिसके ऊपर हमें गौर फरना, फरमाना है, वो है दोहरा नैतिक जीवन या तो Double Standard Life. दोहरा नैतिक जीवन। एक बहन के विषय में एक पासवान बता रहे थे, आ, वो रूम में बैठी हुई थी और दुआ कर रही थी और जोरदार दुआ, अन्य भाषा में दुआ की, काफी, काफी टाइम दुआ की, पावरफुल दुआ की, और उसके बाद अपने रूम से बाहर आई और तुरंत अपने परिवारों के ऊपर चिल्लाने लगी। कुछ बात को लेकर अपने परिवार की कुछ व्यक्तियों के साथ वो झगड़ा करने लगी, और जब वो झगड़ा कर रही थी तब उसको देखकर पता ही नहीं ना चले कि अभी थोड़े समय पहले वो दुआ कर रही थी, वो भी अन्य भाषा में, वो भी घंटों तक। एक थोड़ी ही पल पहले कुछ और, थोड़ी पल के बाद, थोड़े मिनट्स के बाद कुछ और। इसे कहते हैं दोहरा नैतिक जीवन, दोहरापन, Double Standard Life सबसे डेंजर है, क्योंकि एक रीति से हमें संतोष होगा, मैंने बाइबल पढ़ा, मैं दुआ में गई, मैं चर्च में गई, मैंने आराधना की, मैंने किसी को गवाही दी, वो बातों के नीचे सारी बातों को हम छुपा देंगे। जो भी हम प्रभु की दृष्टि में नहीं पसंद वो जो कर रहे कर रहे उसे इसके नीचे छिपा देंगे। और हम क्या भ्रम में जिएंगे? मैं आत्मिक, मैं प्रभु को भाती हूं, मैं प्रभु को भाता हूं। भाता भाती सब बाद में निकल जाएगा जब न्याय होगा। आंखें खुली रहे, ओ प्रभु मैं तो ये सब करती थी ना, ये बस तो दूसरी ओर दिशा में जा रही है, यहां लिखा है स्वर्ग और ये तो नरक की ओर जा रही है प्रभु। प्रभु कहेगा Double Standard Life, दोहरा नैतिक जीवन, तू भ्रम में रही पूरी जिंदगी। यहूदा कौन था आपको पता है? यहूदा पता है ना, यीशु मसीह का चेला। बोले यीशु मसीह का चेला, शिष्य। काफी टाइम यीशु मसीह के साथ रहा, सालों तक। जितना भी समय बाकी के चेले प्रभु यीशु के साथ थे उतना भी ये, ये भी प्रभु यीशु के साथ रहा। लेकिन उसके विषय में लिखा है, सब आयत नहीं निकालूंगा ताकि समय बचा सके। उसके विषय में लिखा है वो चोर था और अपने साथ थैली रखता था। यीशु के पीछे भी चल रहा है, खुद को बोल रहा है मैं यीशु का चेला। यीशु ये जानते थे, फिर भी उससे मौका दिया, फिर भी उससे प्यार किया, अपना चेला बनाया। जहां गए उसको साथ ले लेकर घूमे। और जब मरियम ने वो इत्र को डाला, परफ्यूम को डाला यीशु के कदमों में, तब वो खुद खड़ा हो जाता है, बोलता है इतना महंगा इत्र डाल देने की क्या जरूरत थी। और बाइबल में लिखा है उसको वो बात की नहीं पड़ी थी, उस वो चोर था और वो चोरी रखता, उसको उसको पैसों की पड़ी थी। उसके उत-, इतने पैसे यीशु मसीह के चरणों में डाल दिए, उससे अच्छा होता मेरी थैली में जाते, मेरी जेब में जाते। यीशु का चेला, यीशु का शिष्य, यीशु के साथ रहने वाला, लेकिन बदला नहीं, बदला नहीं। कई मसीह लोग चर्च में आते हैं, आराधना करते हैं, नाच भी लेंगे, कूद भी लेंगे, पास्टर के आगे तो ऐसा नकाब पहनकर घूमेंगे, पास्टर ना पहचान सके, ना बाबा, माँ बाप पहचान सके, ना पति ना पत्नी, अंदर से कुछ और। आप में से कुछ तो इतने अक्कड़ हो, हम जितना भी बोले हमें पता है आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, लेकिन ये वचन तब आपको याद आएंगे जब आपकी अक्कड़ गर्दनों को प्रभु तोड़ेंगे। तब, तब के लिए अभी तो जिए जैसे जीना हो जिए, मजाक करिए।
अभी जैसे जीना हो जिए, लेकिन याद रखना एक समय आएगा जब आज का दिन और ये समय आपको याद आएगा प्रभु के दासों के वचन। आपको पता है वो यहूदा का जो Double Standard Life जीता था उसका क्या हुआ? पूरा जीवन बर्बाद। शैतान को बार बार हाथ दे रहे हो ना, वही हाथ पकड़कर खींचकर नाश में ले जाएगा, पता भी नहीं चलेगा। आप दोहरे नैतिक धोरण से चल रहे हो, प्रभु में एक पैर है और दूसरा पैर दुनिया में, संसार में, पाप में। तैयारी रखिए, वो एक पैर जो संसार में रखा है ना, वो एक पैर खींचकर जब शैतान पूरा आपको ले जाएगा तब पछतावे का पार नहीं होगा प्यारो, तब रोना धोना काम नहीं आएगा। और आज तो बहुत आपको असर नहीं होगी क्योंकि हम हमारी भेड़ों को जानते हैं कि हमारी भेड़ कितनी जिद्दी है, कितने कठोर हृदय की है। वो आज आपको पता नहीं चलेगा ये वचन, और मैं वो दिन के लिए दे रहा हूं जब आप पछतावा कर रहे हो तब आपको याद आए प्रभु के दासों ने कहा था, लेकिन हम एकदम कठोर हृदय, पत्थर हृदय होकर सुन रहे थे और बोल, बोलते रहे। अभी वहां यहां से निकलेंगे बाहर अपनी मस्ती में, कोई बात नहीं, जिए जैसे जिए जीना हो। यहूदा को एक दिन ऐसा झपट में लिया शैतान, पूरा जीवन बर्बाद कर दिया। क्यों? Double Standard Life, आधा पैर दुनिया में, संसार में, आधा पैर प्रभु के साथ, संतोष में जी रहा था। ऐसा जीवन बर्बाद कर दिया, इतना बड़ा पाप करवाया, उससे भी बड़ा पाप, सुसाइड करके मर गया, पूरा जीवन खत्म। यीशु के साथ चलने वाला भ्रम में नहीं रही, मैं चर्च में जा रहा हूं, मैं आराधना कर रहा हूं, मैं बाइबल पढ़ रहा हूं। एक पैर प्रभु में है और एक पैर संसार में, एक पैर प्रभु में, एक पैर पाप में। कभी भी शैतान घसीट कर ले जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। तैयारी रखिए, अभी से तैयारी रखिए। मैं मेंटली प्रिपेयर कर रहा हूं आपको, जो परिणाम आने वाले उसके लिए प्रिपेयर कर रहे हैं हम, क्योंकि हम जानते हैं आप सुधरने वाले तो नहीं हो। आपको कुछ काफी सुधरने वाले होते तो इतने सालों में परिणाम दिखता। आप सुधरने वाले नहीं हो, इसलिए हम परिणाम आपको बता रहे हैं आज। Double Standard Life महंगी पड़ेगी, दोहरा नैतिक जीवन बहुत महंगा पड़ेगा। पहला राजा अठारहवीं आयत, अठारहवां अध्याय और इक्कीस आयत में लिखा है, मैं वचन लिखे हुए ताकि मैं समय बचा सकूं और फटाफट जो प्रभु आप आज आपको सिखाना चाहते हैं हम सीख पाए। पहला राजा अध्याय 18 और वर्स 21, प्रभु का वचन कहता है, और एलिय्याह सब लोगों के पास आकर कहने लगा, तुम कब तक, बोले कब तक, दो विचारों में लटके रहोगे। कई मसीह लोग अभी भी लटके हुए हैं।
आधे मसीह कई बार प्रभु की ओर मुड़ जाते, कई बार शैतान की ओर। आप में से कितने लटके हुए हैं? प्रभु का दास कहता है तुम कब तक दो विचारों में लटके रहोगे? यदि यहोवा परमेश्वर है तो उसके पीछे हो लो, और यदि बाल हो, बाल मतलब वो समय का परमेश्वर मूर्ति, तो उसके पीछे हो लो। अरे चुन लीजिए ना, कब तक सबको उल्लू बना, पास्टर को भी उल्लू बनाओगे, माँ बाप को भी उल्लू बनाओगे। अरे चुन लीजिए, अगर पैर शैतान के वहीं रखना है तो वहीं पर रहिए ना। सबको धोखे में डालकर दोहरा नैतिक जीवन जीने का फायदा ही नहीं है। प्रभु का दास कहता है कब तक दो विचारों में लटके रहोगे? प्रभु के पीछे चलना है तो प्रभु के पीछे चलिए, और अगर दुनिया में रहना है तो दुनिया में जाइए, कोई बात नहीं, लेकिन तैयारी रखिए। यहूदा का जीवन जो दोहरा स्टैंडर्ड था उसका बहुत भारी पड़ा था। आज ये बातें आपको मूल्यवान नहीं लगेगी, लेकिन जब रोगे तब हमारी इस बातों को याद करना कितनी भारी कीमत आपको चुकानी पड़ी। प्यारो, प्रभु का दास कहता है कब तक? अरे समय होता है। अभी दो संडे पहले हम सिखा रहे थे कृपा दृष्टि का, दया का समय पहचानिए, फिर भी वैसे के वैसे। प्रभु का दा-, प्रभु के दास कुछ समय पहले घंटों तक रात दिन जाकर सिखा रहे, न्याय होने वाला है, ऐसा ऐसा न्याय होगा, ऐसे करने वाले नरक में जाए, हमें कोई परवाह नहीं। अरे वो तो सब प्रभु का वचन बोलता रहेगा, प्रभु के दास बोलते रहेंगे, देख लेंगे बाद में, वो बाद में कभी नहीं आएगा। एक झटके में शैतान ऐसा सपाटा लगाएगा, ऐसा आपको लेगा लपेट में, आपको समय भी नहीं मिलेगा सोचने का, सुधरने का। प्यारो, प्रभु का दास कहता है दो विचारों में कब तक लटके रहोगे? यदि यहोवा परमेश्वर के उसके पीछे हो लो, और यदि बाल है तो उसके। दुनिया अच्छी लगती है तो जाओ, फोकट की दो चेयरियां मत रोकिए, दूसरे को किसी को हम बिठाएंगे। बेचारे कई लोग दो दो तीन तीन वीक से वेट करते हैं कि कब हमें चर्च में जाने मिले। और आप जो कठोर हृदय को, जिसको कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, जिसका एक पैर नहीं पौने भाग के वो दुनिया में है, फोकट की यहाँ जगह रोक कर बैठते हो। हमें भी आनंद होगा, आप बोल दोगे अगर कि मुझे दुनिया में, दुनिया मुझे पसंद है, हम फूल हार पहनाकर आपको यहां से विदा करेंगे। हमारी वो खुशी होगी कि यहाँ कुछ जगह खाली होगी, किसी को बिठा पाएंगे।
प्रभु का दास कहता है दो विचारों में कब तक, कब तक समय होता है ना। देखिए हमारी इंटेंसिटी बढ़े, उसका मतलब आप सोच लेना पास्टर्स क्यों इतने कड़क शब्दों में बोल रहे हैं। हम देखते इसलिए बोल रहे हैं, हम आपके चरवाहे प्रभु की ओर से ठहराए गए। और भेड़ जब दाएँ बाएँ मुड़ेगी, बा-, बाड़े के बाहर जाएगी, सोटी उगामना, सोटी मारना वो हमारा फर्ज है, ताकि आपकी आँखें खुले। पहला शमूएल 15 और 22 हम पढ़े। शमूएल प्रभु के दास को कहता है, साउल को शमूएल ने कहा, क्या यहोवा होम बलियों और मेल बलियों से उतना प्रसन्न होता है जितना कि अपनी बात के माने जाने से प्रसन्न होता है? सुन, मानना मतलब आज्ञा पालन, तो बलि चढ़ाने से और कान लगाना मेढों की चर्बी से उत्तम है। प्रभु का दास कहता है, तुझे ये लगता है प्रभु तेरे बलिदानों से खुश हो जाएँगे? अरे आज्ञा पालन जरूरी है पहले। अगर आज्ञा पालन नहीं है, प्रभु की बात सुनना, कान सुनना आपके जीवन में नहीं है, तो प्लीज दया करना, कोई दया के काम नहीं करना, क्योंकि आप भ्रम में जियोगे। वो मैंने गरीब को मदद की, और मैंने उस भूखे को खिलाया, उसको वस्त्र पहनाए, और आप संतोष में सो जाओगे, कल जाकर आँखें खुलेगी, नरक के द्वार पर होंगे। प्रभु का वचन कहता है जितना कि अपनी बात के माने जाने से प्रभु प्रसन्न होता है। प्रभु प्रसन्न कब होगा? जब आप उसकी बात सुनो। बंद कर दीजिए सब काम, कुछ भूखे को, गरीब को मत खिलाए, कोई बात नहीं, अगर आज्ञा पालन आपके सर जीवन में नहीं है। दान मत दीजिए, कोई बात नहीं, अगर आज्ञा पालन नहीं है, दान बान नहीं चाहिए हमें। प्रभु खुश कब होता है? शमूएल ने कहा, का य-, क्या यहोवा होम बलि और मेल बलियों से प्रसन्न होता है? नहीं, आपके बलिदान पैसे दे देने से, गरीब को खिला देने से प्रभु प्रसन्न नहीं होता। प्रभु प्रसन्न उसकी बात आप जब मानोगे तब होगा। और उसकी बातों की ओर तो आपको कान नहीं लगाना। पास्टर चिल्लाते रहे, प्रभु के दास चिल्लाते रहे, वचन जितना भी हमें कहे, हमें तो पूरा पैर दुनिया में ही रखना है। तो हम बलि, बलिदान देना बंद कर दीजिए, क्योंकि उससे कोई फायदा नहीं होने वाला, प्रभु प्रसन्न नहीं होने वाला।
यशायाह उनतीस और तेरह पढ़िए। यशायाह उनतीस और तेरह। प्रभु का वचन कहता है यशायाह उनतीस और तेरह। अगर नहीं मिलता है मैं पढ़ता हूं, उसकी ओर ध्यान दीजिए, क्योंकि अगर सब निकालने जाएंगे मेरा समय पूरा हो जाएगा। और प्रभु ने कहा, ये लोग जो मुंह से मेरा आदर करते हुए समीप आते हैं, परंतु अपना मन हृदय मुझसे दूर रखते हैं। प्रभु दुखी होता है उन लोगों से जो सिर्फ मुंह से आदर करने वाले हैं। यहां पर House of Prayer के चर्च में, कलीसिया में, सत्संग में बैठे, ऑनलाइन जुड़े कितने ऐसे लोग हो जो सिर्फ मुंह से प्रभु को प्यार करता है, करते हैं। मुंह से कहते हैं प्रभु तेरा आदर, प्रभु तेरा धन्यवाद, प्रभु तेरे, तेरा, तेरे नाम को हम ऊंचा उठा। सिर्फ मुंह से खुश हो जाएंगे प्रभु। अरे वो आपके जीवन को देखता है। अभी मुझे कहती प्रभु मैं तुझसे प्यार करता हूं, और अभी बॉयफ्रेंड के साथ चैटिंग, अभी माँ बाप को झूठ। यहां पर कितने लोग आप ऐसे बैठे हो ऑनलाइन दे, माँ बाप को बेच डाले ऐसे हो आप। शर्म आती हम ऐसे कलीसिया का, कलीसिया के पास्टर है। प्रभु मुंह से, मुख से आदर देने से प्रसन्न नहीं होता, परंतु अपना मन मुझसे दूर रखते हो। मन तो दूर है, मन तो दुनिया में है, मन तो संसार में है। प्रभु का वचन पंद्रहवीं आयत में कहता है, यशायाह उनतीस और पंद्रह, हाय उन पर जो अपनी युक्ति को यहोवा से छिपाने का बड़ा यत्न करते हैं और अपने काम अंधेरे में करके कहते हैं हमको कौन देखता है। कितने छोटे बच्चे, कितने जूनियर यूथ, कितने यूथ, आपको ये लगता है प्रभु को कुछ पता नहीं है। अंधेरे में काम कर रहे हो, रूम बंद कर, माँ बाप, माँ बाप को ये लग रहा बेटा मेरा पढ़ रहा है, दो घंटे से रूम में, बेटा क्या गुल खिला रहा है वो तो कुछ सालों बाद पता चलता है। प्रभु का वचन कहता है हाय उन पर, अफसोस है आपको, अफसोस है। सिर्फ मुंह से प्रभु को मान देते हो, प्रभु की कुछ सुनते नहीं हो, माँ बाप की सुनते नहीं हो, पास्टर्स की सुनते नहीं हो। और प्रभु का वचन कहता है ऐसे लोग अपनी युक्ति को, अपने काम को यहोवा से छिपाने का, प्रभु से छिपाने का प्रयत्न करते हैं। सिगरेट पीकर चिंगम खा लेने से प्रभु की आंखों में धूल नहीं चौंक सकते। शायद हमें बास ना आए, स्मेल ना आए, प्रभु को सब कुछ पता है। बाहर जाकर आप पान मसाला खाकर आओ, मुंह धो, यहीं पीछे ही आप धोते हो ना, सब दिखता है सीसीटीवी में। पीछे मुंह धोकर आओ और प्रभु को पता ना चले ऐसा मत मानना, प्रभु को सब पता है। प्रभु का वचन कहता है अपनी युक्तियों को यहोवा से छिपाने का बड़ा यत्न करते हो और अपने काम अंधेरे में करते हैं, हमको कौन देखता है। ब्लैंकेट ओढ़कर अंदर चैटिंग करते हैं, कहाँ माँ बाप को पता चलने, बेचारे था, थके हुए पूरा दिन मेहनत करके आपको खिलाने के लिए दौड़ा दौड़ी करते, वो तो सो गए, छह घंटे वो सोए, वहां तक हम हमारा काम करें। दो दो बजे आप मैसेज करते हो, शर्म आनी चाहिए। अंधेरे में कहते हमें कौन देखता है, ब्लैंकेट के अंदर कोई देखे या ना देखे, आपके माँ बाप ना देखे, परमेश्वर देखता है। छुप कर दो दो तीन तीन बजे मैसेज फोन करते हो, मैसेज करते हो, और माँ बाप बोले बेटा बताए तो तारो फोन, एक झटके में सड़सड़ाहट डिलीट मार कर दे देते हो। खा माँ बाप बेचारी पड़ी नहीं है माँ, बेचारा पिता टाइम नहीं है, पूरा दिन मजदूरी करने जा रहे, मेहनत करने जा रहे, एक झटके में डिलीट करके दे दिया। माँ बाप को दूसरों को उल्लू बना सकते हो, प्रभु को नहीं। प्रभु सब देखता है और वो न्यायी परमेश्वर है, वो न्यायी परमेश्वर है। और वो न्याय जब करेगा आपके आंसू भी कोई काम नहीं करेंगे। और वो दिन हम आज का दिन आपको याद दिलाएंगे। आप जो बेखौफ होकर दुनिया में अपना पैर रखकर जी रहे हो ना, हम आज का दिन आपको याद दिलाएंगे। हम हंसेंगे वो दिन, हम दुखी नहीं होंगे, हम याद दिलाएंगे हमने आपको वार्न किया था, चेतावनी दे दी थी। अंधेरे में काम करते हो, प्रभु को कुछ पता नहीं, माँ बाप को पता नहीं, पास्टर्स को पता नहीं। तैयारी रखे कीमत चुकाने के लिए, तैयारी रखे जीवनों को बर्बाद होते देखने के लिए। कोई भलीवार नहीं आवे जीवन में, कोई अच्छी आशा जीवन में मत रखिए। प्रभु कहता है हाय अफसोस है जब मुझसे छिपाते अपने काम। आप प्रभु से क्या छिपा पाओगे जिसने इस संसार को, इस सृष्टि को बनाया। आप ये समझते हो बहुत स्मार्ट हो, छूट जाओगे, भाग जाओगे।
इंस्टा और फेसबुक प्राइवेट कर देने से प्रभु की नज़र से आप बच नहीं सकते। प्रभु की नज़र सबको ढूंढती है। प्रभु का वचन कहता है, प्रभु की दृष्टि सारी सृष्टि पर घूमती रहती है, फिरती रहती है। वो ढूंढता है, कोई है जिसका हृदय मेरी ओर हो। पास्टर्स को ब्लॉक कर देने से भले पास्टर्स ना देख पाए आपका अकाउंट, लेकिन आपके अकाउंट पर जो आप चला रहे हो वो प्रभु सब कुछ देखता है, सब कुछ देखता है। प्रभु की नजरों में सब कुछ। और तैयारी रखिए ना, आपके ठुमके, आपका नाच डांस, वो सब निकल जाएगा। आज जो आराधना कर, करते हो यहाँ बैठकर, दोहरा स्टैंडर्ड, बाहर जाकर मूवीज के गानों पर नाचते हो, कूदते हो, शैतान ऐसा नचाएगा आपको, आपको रोना भी नहीं आएगा। याद रखें मेरे हमारे शब्द, क्योंकि प्रभु अपने दासों के शब्दों को गौर से सुनता है। ऐसे कुछ टिकटॉक स्टार्स यहाँ आते थे जिनके सत्तर हजार फॉलोअर, बहुत गुरूर था, मैं बहुत खूबसूरत, मैं बहुत हैंडसम। प्रभु के दास चेताते गए, नहीं माना। आज कहीं के नहीं रहे, कहीं के नहीं रहे। आज देखो तो देखने का मन ना करे, सूख कर सोटी जैसे हो गए। ये गुरूर है ना आपकी, लिपस्टिक लगाकर और मस्करा और क्या क्या करते हो, मेकअप करके जो नखरे करते हो आप दुनिया को बताने के लिए। किसको बताना है आपको? आपके हस्बैंड देख रहे हैं सामने, पूरी दुनिया के आगे तमाशा बनाना खुद का कि आपको बहुत अच्छा लगता है। ये सब निकल जाएगा। हम दुआ करेंगे, आप इतने कदरों पे हो जाओगे, ये पूरी आपकी ब्यूटी ऐसी गायब हो जाएगी, कोई देखेगा भी नहीं आपकी ओर। क्यों? क्योंकि आपके लिए वो ही अच्छा है। आपको दी है वो एक खूबसूरती का आप गलत फायदा उठा रहे हो। ऐसे सत्तर हजार फॉलोवर वाले टिकटॉक स्टार आज कोने में रो रहे हैं, पूरा जीवन बर्बाद हो गया। यहां पर कितने स्टार बैठे हैं जो इंस्टा पर, फेसबुक पर हजारों फॉलोअर्स रखे हुए। यीशु को फॉलो नहीं करना, बाकी सब फॉलो करें मुझे, मेरे नखरे देखे, कोई बात नहीं, प्रभु सब कुछ देख रहा है, प्रभु सब कुछ देख रहा है। सबसे हाइड करिए, प्राइवेट करिए, कुछ भी कर लीजिए, प्रभु से आप छिप नहीं सकते। वो ही खूबसूरती जिसके ऊपर आपको गुरूर है, अभिमान है, आप खुद को हैंडसम खूबसूरत मानकर नखरे कर रहे हो, बर्बाद कर रहे हो अपना समय, बर्बाद कर रहे हो माँ बाप के पैसे, बर्बाद कर रहे हो आपका जीवन। पास्टर्स की पड़ी नहीं है, तैयारी रखिए। काउंटडाउन शुरू आज से, काउंटडाउन शुरू। आपकी खूबसूरती गायब ना हो तो मैं आकर मिलना, अगर सुधरे नहीं तो। मेकअप के कितने भी थपेड़े करोगे ना, तब भी बदसूरत ही लगोगे। क्यों? क्योंकि आपने प्रभु को धोखा दिया, माँ बाप को धोखा दिया, पास्टर्स को धोखा दिया है। आपको पता नहीं है पास्टर्स से झूठ बोलना। देखिए, प्राइवेट करना मतलब क्या होता है बताए? सबसे छिपाना और झूठ बोलना। प्रभु से छिपा रहे हो? अरे आप अच्छा ही काम कर रहे हो इंस्टा पर, फेसबुक पर, तो क्यों छिपा रहे हो? ओपन रखिए ना। छिपते हैं वो जिसके दिल में पाप होता है। जो कुछ गलत करते हैं उसको ही ढांपने की, छिपने की जरूरत पड़ती है। आप अगर छिपा रहे हो, आपके अकाउंट प्राइवेट है, मतलब अंदर कुछ ना कुछ गलत हो रहा है, पाप चल रहा है, और वो प्रभु देख रहा है प्यारा, वो सब प्रभु देख रहा है। बदला पाने के लिए तैयार हो जाओ, क्योंकि आपने प्रभु को, प्रभु के दासों को और माँ बाप को अंधेरे में रखा। अनन्या और सफीरा याद है ना? याद है कि भूल गए? अरे हमें कहाँ ऐसा सब याद आएगा, कोई सालों पहले सुना होगा ना। प्रभु के दासों से एकजुट बोला, एकजुट। अच्छा काम कर रहे थे वो तो, आपके जैसे छुपकर कुछ गलत काम नहीं कर रहे थे, छुपकर बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के साथ बात नहीं कर रहे थे, हस्बैंड वाइफ बेचारे संपत्ति बेचकर प्रभु के दासों के चरणों में लाए हुए थे। लेकिन एक झूठ बोला, आधी लाए और बोला हम सब लाए। तुरंत न्याय शासन। नए नियम की बात करो, पुराने नियम की नहीं। वो प्रभु दयालु है ना, नए नियम में प्रभु यीशु आ गए, अब तो कोई चिंता नहीं, जैसे जीना जियो। एक झूठ प्रभु के दासों के साथ चीटिंग बहुत भारी पड़ी, जीवन गंवाना पड़ा। उसका हस्बैंड आया पहले, प्रभु के दासों ने पूछा इतने ही पैसों में जमीन बेची बेची? अरे सिर्फ बोल देना चाहिए था, नहीं एक्स्ट्रा पैसे थे हमने रखे थे, कोई बात नहीं। लेकिन क्योंकि उन्होंने झूठ बोला, वहीं पर उसका प्राण गया, मर गया प्यारो। वो परमेश्वर नए नियम में भी न्याय को पसंद करने वाला खुदा है। प्रभु के दासों से झूठ बोलकर कहां भागोगे? प्रभु देखता है ना, सब देखता है।
उसकी वाइफ पीछे पीछे आई, हाँ मेरे हस्बैंड ने जो कहा ना वो बराबर है, बस इतना ही पैसे में बेची। दोनों वहां मर गए। अगर प्रभु से, प्रभु के दासों से आप झूठ बोल रहे हैं, माँ बाप, माँ बाप को झूठ बोलना मतलब आप, आपको गंभीरता म-, मालूम नहीं होगी। माँ बाप को आज रुला रहे हो। वचन कहता है, क्या वचन आपको याद है ना? ગુજરાતીમાં લખ્યું છે, ખીણના કાગડા કોચી ખાશે। तैयार रहे, दुष्ट आत्माएं पीछे ही लगी आपकी, आपका जीवन बर्बाद करने के लिए। प्रभु के दासों से झूठ बोल रहे हो, तैयार रखिए, प्रभु का न्याय शासन जरूर आएगा। मत्ती तेईस और पच्चीस में, पच्चीस में प्रभु का वचन कहता है, मत्ती तेईस और पच्चीस, ये एक शास्त्रियों को लिखा गया है, फरोसियों को लिखा गया है, जो वचन में मास्टर थे, वचन में मास्टर किया हुआ था। प्रभु कहता है मत्ती तेईस पच्चीस, हे कपटी शास्त्रियों, वचन में जो मास्टर किया हुआ है, एक्सपर्ट है, पीएचडी किया हुआ, प्रभु उनको बोलता है कपटे। क्यों? हे कपटी शास्त्री और फरीसियों, तुम पर हाय, तुम कटोरे और थाली को ऊपर ऊपर से मांजते हो, परंतु भीतर अंधेर असंयम से भरे हुए हो। बाहर से सजाकर आ जाते हैं और मुंह पर इतने अच्छे हाव भाव, जैसे वर्शिप में आराधना में मगन। अरे बाहर से मांजने से, बाहर से साफ दिखाई देने से कुछ नहीं होता। प्रभु अंदर देखता है, अंदर तो कपट भरा हुआ है। प्रभु कहता है शास्त्रियों को, जो वचन के मास्टर्स थे, पीएचडी किया हुआ था, अरे कपटी, तू बाहर से दिखावा करता है, अंदर तो कपट भरा हुआ है। कहता है ऊपर से तो सुंदर दिखाई देती है, पर, अ, अ, ऊपर ऊपर से तो मांजते हो, परंतु वे भीतर अंधेर और असंयम से भरे हैं। हे अंधे फरीसी, पहले कटोरे और थाली को भीतर से मांज कि वे बाहर से भी। अरे पहले भीतर से साफ करिए अपने को, ये सब कचरा भरा हुआ है। वो बॉटल याद आ रही है, पहले ही वचन में मैंने इस साल के कहा था, बॉटल पूरी जीवन पूरा कचरे से भरा हुआ है। बोलते हैं प्रभु मुझे आशीष दे, प्रभु तू मुझे बरकत दे। अरे कहां से बरकत, बॉटल अंदर से खाली तो करो, जीवन में तो पूरा कचरा भरा हुआ है। और आशीषों की ढेर सारी कामना है। प्रभु का वचन कहता है सत्ताईस आयत, मत्ती तेईस और सत्ताईस, हे कपटी शास्त्री और फरीसी, तुम पर हाय, तुम चूना फिरी हुई कब्रों के समान हो, जो ऊपर से तो सुंदर दिखाई देती है, परंतु भीतर मुर्दों की हड्डियों और सब प्रकार की मलिनता से भरी हुई है। प्रभु ये वचन में पीएचडी किए हुए लोगों को कहता है, आप कब्र के समान हो।
जो चूना करी हुई है ऊपर से चूना करके कब्र को अच्छा बना दिया, अरे अंदर तो मुर्दा है, अंदर हड्डियां है, दुर्गंध आ रही है। मैं और आप बाहर से चूना लगाई हुई कब्र के समान है, बाहर से अच्छी दिखती है, अंदर तो बदबू मार रही है पाप की। प्यारो, आज हम आपको चिताना चाहते हैं, खासकर जो लोग Double Standard Life जी रहे हैं, दोहरा आत्मी, दोहरा नैतिक जीवन, आधा पैर प्रभु में और आधा पाप में। आप तैयारी रखिए परिणाम की। दूध और दही में रहना संभव नहीं है। प्रभु के दास ने कहा, अगर आप जानते हो प्रभु परमेश्वर है, आप उसकी सुनो। दो विचारों के बीच लटके मत रहिए। एक और आयत हम पढ़े, प्रकाशित वाक्य तीन और पंद्रह। प्रकाशित वाक्य तीन और पंद्रह। प्रभु का वचन कहता है, मैं तेरे कामों को जानता हूं। आप जो काम कर रहे हैं ना, प्रभु जानता है। भले ही वो प्राइवेट हो, दुनिया की नजर से अंधेरे में आप कर रहे हो, प्रभु के दासों को ब्लॉक करके कर रहे हो, माँ बाप से नजरें छिपा कर कर रहे हो, आपके नखरों से, आपके पापों से परमेश्वर वाकिफ है। प्रकाशित वाक्य तीन और पंद्रह कहता है, मैं तेरे कामों को जानता हूं, तू न तो ठंडा है और न गर्म, बीच में लटका है, ना प्रभु में ना दुनिया में, आधा प्रभु में आधा दुनिया में। तू ठंडा है, तू ठंडा भी नहीं और गर्म भी नहीं है। भला होता कि तू ठंडा या तो गर्म, चुन लीजिए ना, दुनिया में ही रहना या प्रभु में रहना है, या प्रभु में रहिए या दुनिया में रहिए। क्यों सबको धोखा देकर जी रहे हो? प्रभु का वचन कहता है, अच्छा होता तू ठंडा होता या गर्म होता, इसलिए कि तू गुनगुना है। बोले मुझे गुनगुना नहीं बनना है। गुनगुना मतलब आधा ठंडा आधा गर्म, बीच वाला, ना ठंडा है ना गर्म है, ना प्रभु में है ना दुनिया में, थोड़ा प्यार प्रभु में, थोड़ा दुनिया में, थोड़ा प्रभु में, थोड़ा पाप में। प्रभु कहता है या तो ठंडा बन या तो गर्म बन, या तो मुझ में रहे या दुनिया में चला जा, बीच में रहकर कोई फायदा नहीं है। भ्रम में मत जिए।
प्रभु का वचन कहता है, ध्यान से सुनिए, सोलहवीं आयत, प्रकाशित वाक्य तीन और सोलह। सो इसलिए कि तू गुनगुना है और न ठंडा है और न गर्म, मैं तुझे अपने मुंह से उगलने पर हूं। सुन लीजिए आज ये वचन प्यारो, जितने हमारी कलीसिया के यूथ, बच्चे, जूनियर यूथ, बड़े, आप गुनगुने हो, आधे प्रभु में, आधे दुनिया में, आधे पाप में, आधे परमेश्वर में। प्रभु का वचन कहता है तू गुनगुना है, न ठंडा है न गर्म, मैं तुझे अपने मुंह से उगलने पर हूं, निकाल देने पर हूं। ગુજરાતીમાં લખ્યું છે, મેં તુજે, હું તને થૂંકવાનો છું, मतलब मैं तुझे छोड़ देने वाला हूं, त्याग देने वाला हूं। उससे पहले न्याय शासन आए, आपको हम चेतावनी दे रहे हैं प्यारों, और हम सिंसियरली और सीरियसली दुआ करेंगे। फोकट में हम आपके लिए एवरी वीक फास्टिंग के साथ आशीषों की दुआ करते आए। फोकट में प्रभु हमारी कलीसिया को आशीष दे, पूरे दिन भूखे रहकर प्रभु तू बरकत दे, कर्जा दूर कर। अच्छा होता कि हमने ये दुआएं नहीं की होती, आपको आशीष नहीं मिली होती तो ये स्मार्टफोन आपके हाथों में नहीं होता। अब वो कीपैड वाला फोन लेकर घूमते, वही, वही आपके लिए अच्छा होता। हमने दुआ की प्रभु फास्टिंग के, प्रभु तो आशीष दे, बरकत दे, आशीष दे, बरकत दे, और वही बात है, वही आशीष से बरकतों को लेकर आज आप नाच रहे हो। वही मोबाइल जो आपके बरकतों के कारण, प्रभु ने दी हुई ब्लेसिंग के कारण आप ले पाए, वही मोबाइल से आप पाप कर रहे हो। वही पैसे प्रभु ने जो आपको आशीष के रूप में दिए, वही पैसों से आप गुटखा ले रहे हो, सिगरेट ले रहे हो, पाप में जीवन बिता रहे हो। हम अब ये दुआ करना बंद कर रहे हैं। एवरी वीक हम फास्टिंग के साथ यही दुआ करते आए, प्रभु आशीष दे, आशीष दे, लेकिन आज से ये दुआ शुरू। प्रभु हमारी कलीसिया में जितने लोग आपकी अधीनता में नहीं है, छोटे बच्चे से लेकर बड़े, यूथ, जूनियर यूथ, सब प्रभु उससे पहले कि ये लोग नरक में चले जाए, आपकी आशीषों में, आपकी दी हुई बरकतों में अपना जीवन व्यर्थता में बिता दे, प्रभु तू उन्हें सीधा कर। और निश्चय जान लो, जो प्रभु हमारी दुआओं को सुनकर आपको उठा सकते हैं, वो ही प्रभु हमारी दुआओं को सुनकर आपको एकदम सीधा सोटी जैसा कर सकते हैं। और आप देखोगे हमारी दुआओं का परिणाम।
गम, चाहे कितना भी मेकअप कर लो, आप सुंदर नहीं दिखोगे। आप, और आप मेरे शब्दों को याद रखना, ये दुआओं का रिजल्ट होगा। आपकी इनकम में कमी आएगी, ये हमारी दुआओं का रिजल्ट होगा, क्योंकि आपने अपनी आमदनी का गलत फायदा उठाया है। ये दुआएं अब हम शुरू करने जा, अब एवरी वीक जो फास्टिंग करेंगे, अब, अब हम अब ये नहीं मांग प्रभु आशीष दे बरकत, अब हम ये मांगेंगे प्रभु तू सीधा कर। बहुत आशीष दी प्रभु ने, बहुत बरकत दी, अब वो समय आया है कि प्रभु सीधा करे। और आज हमने जैसे बताया, हजारों फॉलोवर वाले स्टार सीधे सोटी जैसे हो गए। अब आप देखिए प्रभु कैसे आपको उगल देता है। प्रभु की आशीष से आपने देखी, अब आप वो भी देखिए प्रभु का न्याय शासन क्या होता है। प्रभु कहता है न तू गुण, न तो तू ठंडा है ना गर्म, गुनगुना है, इसलिए मैं तुझे अपने मुंह से उगलने पर हूं। ये कलीसिया को लिखा था, ये नए जन्म पाए हुए व्यक्तियों को लिखा था। ये मत सोचना वो तो दूसरे लोगों के लिए वचन है, मैं तो प्रभु का बेटा, मैं तो प्रभु के, प्रभु मुझे नहीं उगल सकता। प्रभु न्यायी परमेश्वर है, ये भी मत भूलिए। उन्नीसवीं आयत, प्रकाशित वाक्य तीन और उन्नीस, मैं जिन जिन से प्रीति रखता हूं सबको उलाहना और ताड़ना देता हूं, इसलिए सरगर्म हो और मन फिरा। अगर आपको ये सोटी नहीं देखनी, अपना मन फिरा लीजिए। और आज का वचन रिकॉर्ड करके हमारे पास होगा, जब सोटी पड़ेगी ये वचन हम आपको दिखाएंगे। हम ना ही वो, वो दिन आपके लिए दुआ करेंगे, प्रभु तू चंगा कर, प्रभु तू अच्छा कर, प्रभु तू आस, बहुत कर लिया। अब बिना फोकट भूखे रहकर पूरा दिन आपके लिए दुआ करना, करने का फायदा कितना मिला अब हमें पता है। आप बहक गए हो, आप बहक गए हो। अब देखते हैं प्रभु ये न्याय शासन के द्वारा आपको कैसा सीधा करता है। प्रभु कहता है मैं जिन जिन से प्रीति करता हूं सबको उलाहना और ताड़ना करता हूं, इसलिए सरगर्म हो, मन फिरा, देख मैं द्वार पर खड़ा हुआ खटखटाता हूं। कई लोग ये वचन को ऐसा मानते हैं, ये तो जो प्रभु को जीवन नहीं दिया ना उन लोगों के लिए। अरे ये कलीसिया के लिए है। ये कलीसिया के लोगों ने प्रभु को बाहर रखा था, अपने घर से, अपने जीवन से, अपने दिल से। और प्रभु कहता है, कलीसिया को कहता है, मैं द्वार पर खड़खड़ा खड़ा हुआ खटखटाता हूं, यदि कोई मेरा शब्द सुनकर द्वार खोलेगा तो मैं उसके पास भीतर आकर उसके साथ भोजन करूंगा और वह मेरे साथ। ये कलीसिया को प्रभु ने किया था, कहा था, क्योंकि कलीसिया के लोगों ने प्रभु को बाहर खड़ा रखा था।
आज हमारे चर्च के यूथ ने प्रभु को बाहर खड़ा रखा है, हृदय से, जीवन से। प्रभु खटखटाता है। अगर द्वार खोला आप फायदे में रहोगे, अगर द्वार नहीं खोला प्रभु कहता है मैं तुझे उगलने पर हूं, मैं तुझे त्यागने पर हूं, मैं तुझे छोड़ने पर हूं। और छोड़ता है भी प्रभु, याद रखना नए नियम में भी करिंथियों की कलीसिया का लेटर पढ़ लेना, जब एक व्यक्ति ने पाप किया, प्रभु का दास कहता है उसे शैतान को सौंप दो। प्रभु के दासों को अधिकार है, वो चाहे आपको दूर कर सकते हैं ताकि आपका आखिर में फायदा हो। हमें खुशी नहीं होगी आपकी बरकतों को गायब होते देखते हुए, हमें खुशी नहीं होगी आपकी आशीषों को गायब होते देखते हुए, क्योंकि हम ही हैं जिन्होंने घुटनों पर उपवास के साथ दुआएं की है। आपको आनंदित देखना वो हमारा ख्वाब था, हमारा स्वप्न था, लेकिन हम ही अब पछता रहे क्यों बरकतें मिली। बरकतों का गलत फायदा आपने उठाया है। और इसलिए हम प्रार्थना करेंगे, प्रभु अब जो भी आपके आशीषों का गलत फायदा उठा रहा है, प्रभु तू अब सोटी हाथ में ले, और प्रभु निश्चय करेगा। प्रभु का वचन कहता है द्वार पर खड़ा खटखटा रहा। अभी भी एक मौका है, आज के दिन अगर आप द्वार खोलोगे आप बचोगे, आप फायदे में रहोगे। नहीं तो देखते रहिए आने वाले दिनों में ये साल बहुत कुछ दिखाएगा आपको। हम अब ये नहीं मांगेंगे ये साल प्रभु आशीष लेकर आए, बरकत लेकर आए, ये लेकर आए, वो लेकर आए। हम एक ही मांगेंगे, प्रभु सोटी लेकर आया इस साल। आखिरी एक दो वचन हम पढ़कर पूरा करने, करने जा रहे हैं। यहोशू चौबीस और पंद्रह, यहोशू चौबीस और पंद्रह, प्रभु का दास कहता है, और यदि यहोवा की सेवा करनी तुम्हें बुरी लगे तो आज चुन लो कि तुम किसकी सेवा करोगे, चाहे उन देवताओं की जिनकी सेवा तुम्हारे पुरखा महानद के उस पार करते थे, और चाहे एमोरियों के देवताओं की सेवा जिनके देश में तुम रहते थे, परंतु मैं तो अपने घराने समेत यहोवा की सेवा नित्य करूंगा। प्रभु का दास कहता है आज चुन लो किसकी सेवा करोगे, आज चुन लीजिए। अगर आपको प्रभु के मार्ग में बना रहना, बना रहना है, प्रभु का धन्यवाद। नहीं बना रहना है, अब हम आपके पीछे आंसू नहीं बहाएंगे, अब आपके लिए घुटनों पर उपवास के साथ नहीं झुकेंगे। आप परिणाम भुगतने के लिए तैयार हो, इसलिए कि बाद में आपकी आंखें खुले।
एक आखिरी वचन हम पढ़ लेते हैं। नीति वचन 20 और 30 में प्रभु का वचन कहता है, चोट लगने से घाव होते हैं। क्या होता है बोले? चोट लगने से घाव होते हैं। वह बुराई दूर करते हैं और मार खाने से हृदय निर्मल हो जाता है। कैसे हृदय निर्मल होता है बोलिए ना? ब्लेसिंग्स मिल मिल कर तो हृदय निर्मल नहीं हुआ, लेकिन अब ये आयत का दावा हम करेंगे। कौन सी आयत? चोट लगने से घाव होते हैं, वो घाव क्या करते हैं? वह बुराई दूर करते हैं। कैसे बुराई दूर होगी? चोट लगने से। और दूसरा क्या कहता है? मार खाने से। बेटा बेटा हृदय निर्मल नहीं हुआ, सुधर जाओ। आपके माँ देखो बेचारी, आपके पिता देखो बेचारे, सुधरे नहीं, क्योंकि आप इतने कठोर दिल हो गए हो ना, पत्थर जैसे। अब यही आ रहा और चाह रहा है। प्रभु का वचन कहता है मार खाने से, वचन से तो निर्मल नहीं हुआ। हर सुबह संडे उठकर प्रभु के दास भाषण देते रहे, हम हमारी रीत, हमारी रीति से जीते रहे। घंटे जा घंटों जागे उजागरा વેઠીને ભાષણ આપો, वचन आपो, कोई फायदा नहीं हुआ, कोई बात नहीं, उपाय है ना। अब उपाय दूसरा हम दिखाते, मार खाने से हृदय निर्मल हो जाता है। चलिए आंखें बंद करते हैं। आप में से कितने लोग हो, बच्चे से लेकर यूथ और बड़े, जितनों, जिन, जिन्होंने वचन की, प्रभु परमेश्वर की बातों की और वचन की ओर अनदेखी की है, अपनी रीति से जी रहे हो, Double Standard Life, दोहरा नैतिक जीवन, आधा प्रभु में आधा दुनिया में, आधा प्रभु में आधा पाप में। ये वचन आपके लिए है। प्रभु का वचन कहता है, मैं द्वार के आगे खड़ा होकर खटखटा रहा हूं, तू चाहे खोल सकता है, तू चाहे पछतावा कर सकता है। अब मौका शायद ना भी मिले, अब मौका शायद ना भी मिले। अगर आप यूथ House of Prayer की कलीसिया के यूथ ऑनलाइन जितने देख रहे बच्चे, जागना है तो जाग जाइए।
अगर आज चाहो आप अपने हृदय में फिर से यीशु को कह सकते हो, तू मेरे हृदय में आ प्रभु, मेरे जीवन में आ प्रभु, मेरे परिवार में आ प्रभु। मैं आधा पाप में और आधा तुझ में नहीं रहना चाहता, मैं संपूर्ण रीति से तुझ में रहना चाहता हूं। प्रभु द्वार खटखटा है, अगर आज खोला प्रभु को धन्यवाद। आज से स्पेशली मैं तो अब उपवास के साथ आपके लिए आशीषों की दुआ नहीं करूंगा। आज से ये वचन का दावा करके मैं दुआ करूंगा। प्रभु वचन कहता है सोटी हृदय को निर्मल करती है। प्रभु तू जितने हमारे बच्चे आज तक वचन से नहीं सुधरे, माँ बाप के कहने से नहीं सुधरे, तेरे दासों की अनसुनी की है, अब तू सोटी उठाना शुरू कर प्रभु। प्रभु आशीष से बहुत दी, वही आशीष से वही पैसों से आज नाचते कूदते दुनिया के फिल्म के गानों पर नखरे कर रहे प्रभु, आशीषों को बर्बाद कर रहे प्रभु, वही पैसों से बीड़ी सिगरेट पी रहे प्रभु जो आशीष से आपने दी। प्रभु वो आशीषों को तू वापिस ले ले, फिर से गरीब बना दे प्रभु। अच्छी थी हमारी कलीसिया जब गरीब थी, अच्छी थी जब 500 के किराए वाले मकान में रहते थे, आज बहक गई हमारी कलीसिया। हम दुआ आपसे यही करेंगे प्रभु, अगर आप आज आपके लिए द्वार नहीं खोल रहे, आज से वो डिसिप्लिन में आपके मार्ग में नहीं चल रहे, आज से भी दोहरा नैतिक जीवन जीना जारी रखते प्रभु, तू सोटी उठा, वो सोटी आपकी भलाई के लिए होगी और आप देखोगे सब कुछ जाते हुए धीरे धीरे करके जितना आप अक्कड़ कठोर बनने का प्रयास करोगे उतना ही सोटी ज्यादा तीव्र होती जाएगी, उतना ही दर्द आपको ज्यादा झेलना पड़ेगा, क्योंकि आप ना ही वचन से सुधरे ना ही किसी के कहने से। अब एक ही आरा और चारा है जो वचन में हमने पढ़ा, सोटी से हृदय निर्मल होता है, और अब वो हम करने जा रहे हैं, हम कहने जा रहे हैं प्रभु से उपवास के साथ। एवरी वीक जो उपवास करते थे वो ब्लेसिंग का उपवास नहीं होगा, अब वो उपवास होगा सोटी उठा प्रभु, ताकि हमारे लोग प्रभु जो आपसे दूर चले गए, बहक गए आशीषों में, उनकी अक्कल ठिकाने आए कि आपके दूर कोई फायदा नहीं है। अगर आप चाहो तो आज पछतावा कर सकते हो, और न चाहो तो हम आपको कोई फोर्स नहीं करना चाहते, बस तैयारी रखिए। प्रभु कहता है ना तू ठंडा है ना गर्म, मैं तुझे उगलने पर हूं।
आप देखिए जब प्रभु उगलता है तब क्या क्या होता है। या तो ठंडे रहिए या तो गर्म, या तो प्रभु में रहिए या तो दुनिया में जाना है जाइए, बिना फोगट का यहाँ एक जगह मत रोकिए, किसी और को मौका देंगे। बेचारा बेचारा कई लोग वेट कर रहे हैं। या तो ठंडे रहे या तो गर्म। अगर आपको प्रभु में नहीं रहना है, आप तैयारी रखिए प्यारों, हम आपको कोई फोर्स अब नहीं करेंगे। हमारे पास और भी बहुत सारे काम हैं परमेश्वर के राज्य के लिए, अभी बहुत जगह दौड़ना है। बिना मतलब का जिनको कोई पड़ी नहीं है ऐसे लोगों के लिए हम हमारा समय वेस्ट नहीं करना चाहते। हमारे पास ऐसे कई लोग वेट कर रहे हैं जिनके लिए हम बहुत कुछ कर सकते हैं। बेहतर यही होगा हमारे लिए, हम आपके पीछे सोच सोच कर रो रो कर हमारा समय ना बिगाड़े और जो बाकी काम है प्रभु का उसको आगे बढ़ाए। आपको कठोर ही रहना है, रहिए, कोई बात नहीं। आपको प्राइवेटली छिप कर छुप कर जो भी करना है करिए, कोई बात नहीं। आज के दिन से याद रखें, काउंटडाउन शुरू। आए प्रार्थना करें। परमेश्वर, हम यीशु मसीह के नाम में आपके चरणों में आते हैं। मैं हम सब के लिए प्रार्थना करता हूं। मैं और हम प्रभु जहां कहीं गुनगुने हैं, हमारी आंखों को खोल प्रभु, पछतावा दे प्रभु हमें। प्रभु हमारी कलीसिया में जो बच्चे आपसे दूर गए, परमेश्वर हमारी कलीसिया में जितने बड़े बुजुर्ग छोटे आपसे दूर गए, हम जहां कहीं भी परमेश्वर दुनिया में भी एक पैर रखा है, एक पैर आप में रखा है, Double Standard Life जी है, दोहरा नैतिक जीवन जिया, आप हमें क्षमा करिए प्रभु, आप हमें माफ करिए प्रभु। लेकिन आज आप कह रहे हो हमसे फिर से कि मैं दरवाजा खटखटा रहा हूं, ये अनुग्रह दीजिए कि सोटी हमारे लिए उठाई जाए, उससे पहले हम परमेश्वर हम पश्चाताप करें, द्वार को खोले, आपको प्रभु यीशु हमारे जीवनों में आमंत्रित करे। प्रभु हमें अनुग्रह दीजिए ताकि हमें सोटी मार झेलनी न पड़े। आपका वचन कहता है सोटी से हृदय निर्मल होता है। हम वो स्टेज में पहुंच गए कि हम, हम हमारे लिए सोटी उठाई जाए, क्योंकि ना हम वचन को मानते, ना माँ बाप का मानते, ना परमेश्वर के दासों का मानते प्रभु। अब एक ही आ रहा है प्रभु, सोटी से हृदय को निर्मल किया जाए। अनुग्रह करे प्रभु। पेनफुल हो गई, घाव लगेगा, लेकिन हमारी कलीसिया के उन हर एक लोगों के लिए आज हम दुआ करते हैं जो आज्ञाकारिता में नहीं है, जो बच्चे माँ बाप माँ बाप से छिप कर छुपा कर प्राइवेटली गलत काम कर रहे प्रभु, पाप कर रहे हैं, जो लोग व्यसन कर रहे हैं, सालों से चिताने पर भी नहीं सुधरे, जो आपके पैसे दिए हुए पैसे को बर्बाद कर रहे हैं, वही पैसों से स्मार्टफोन खरीद कर पाप में डूबे हुए गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के पीछे भाग रहे माँ बाप की नजरों माँ बाप की आंखों में, पास्टर्स प्रभु के दासों की आंखों में धूल झोंकने की जरूरत की है उन्होंने। प्रभु आज हम प्रार्थना करते हैं हमारी एक कलीसिया के ऊपर, आज से आप सोटी लाना शुरू करिए। मैं प्रार्थना करता हूं हमारे बच्चों से लेकर बड़ों तक प्रभु जो भी आपकी आज्ञाकारिता में नहीं है, हम आपके दास होने के नाते जिन दासों ने उपवास के साथ आशीषों के लिए दुआ की थी आज तक, वो ही हम आपके दास आस दुआ करते हैं, हमारी कलीसिया के फायदे के लिए दुआ करते हैं। जो कठोर हृदय रखे, पत्थर हृदय बन गए, वचन को परमेश्वर वचन को स्वीकारते नहीं है, आज से आप उनके ऊपर सोटी उठाना शुरू करिए। जो भी प्रभु आपने दिया एक एक करके वापस लीजिए, ताकि उनकी अक्ल ठिकाने आए। आपके बगैर लाभ फायदा आशीष नहीं है। यीशु है तो आशीष है, लेकिन यीशु की अवगणना ना हो प्रभु। प्रभु आज की गई हमारी दुआ हम यीशु मसीह के नाम में आपके चरणों में लाते हैं। इस दुआ को कबूल करिए, आमीन। प्रभु ने सिखाई हुई दुआ साथ मिलकर कहे, वो આકાશમાંના અમારા બાપ, તમારું નામ પવિત્ર મનાવો, તમારું રાજ્ય આવો, જેમ આકાશમાં તો પૃથ્વી પર તમારી ઈચ્છા પૂરી થાય. દિવસની અમારી રોટલી આજ અમને આપો, જેમ અમારા ઋણીને માફ કર્યા છે તેમ તમે અમારું ઋણ અમને માફ કરો. અમને પરીક્ષણમાં ન લાવો, ઊંડાઈથી અમારો છૂટકો કરો, કેમ કે રાજ્ય, પરાક્રમ તથા મહિમા સર્વકાળ સુધી તમારા છે. आमीन। प्रभु यीशु का प्रेम, पवित्र आत्मा की संगति, परमेश्वर पिता का आशीष और आज्ञाता का आज्ञाकारिता लाने वाली सोटी हमारे साथ रहे। आमीन।